हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे आमचूर की बहुत ही टेस्टी khatti meethi chutney recipe. पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। आमचूर की khatti meethi chutney बनाने के लिए मैंने एक मुट्ठी के जितना आमचूर लिया था, जिसे हमने आधे घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो दिया था। तो आमचूर अच्छे से फूल चुका है। तो पानी समेत ही हम इसे मिक्सर जार में डाल लेंगे, क्योंकि हमें इसका फाइन पेस्ट तैयार करना है। तो बस ढक्कन बंद करके इसे एकदम फाइन पीस के तैयार कर लीजिए। ज़रूरत लगती है अगर आपको तो आप इसमें पानी और भी डाल सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने आमचूर को अच्छे से पीस लिया है, एकदम फाइन पीस के तैयार है। तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। अगर एक बार में अच्छे से ग्राइंड ना हो तो आप इसमें थोड़ा पानी डाल के दोबारा अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। अब एक बर्तन में हमने लगभग दो चम्मच तेल गरम किया है। तेल गरम हो जाएगा, एक चम्मच सौंफ डालेंगे, आधा चम्मच जीरा डालेंगे और एक चुटकी हींग डाल देंगे। जैसे ही जीरा और सौंफ हल्का सा भुन जाएगा, हम इसमें ये डाल देंगे आमचूर का पेस्ट और इसे मीडियम फ्लेम में इस तरीके से मिक्स करते हुए लगभग आधा से एक मिनट तक भून लेंगे। तो बस इसे बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है। ये देखिए, हमने हल्का सा ही भूना है इसे और इसके बाद हम इसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ गिलास के जितना पानी डाला है। जार में जो थोड़ा सा आमचूर का पेस्ट लगा था उसी में मैंने पानी डाल करके उसे भी निकाल लिया है। एक विस्कर की सहायता से हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो आमचूर का पेस्ट है वो पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये आमचूर थोड़ा सा खट्टा है तो हम इसमें पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा डाल रहे हैं। गुड़ डाल दिया है मैंने लगभग आधी कटोरी के जितना। आप चाहें तो इसमें चीनी भी डाल सकते हैं या मीठा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच नमक लिया है, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर है, एक चम्मच चाट मसाला है और आधा चम्मच हमने लिया है सोंठ का पाउडर यानी कि ड्राई जिंजर पाउडर। साथ ही साथ हमने एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्ची ली हुई है और आधा छोटी चम्मच से भी कम हमने हल्दी पाउडर लिया हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे, आधा चम्मच काला नमक डाल देंगे और इन सारे मसालों को chutney में अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मसाले जो हैं इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देते हैं, तो बस थोड़े-थोड़े से ही डालने हैं, बट सारे मसाले डालने हैं, कोई भी मसाला स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाला है, जिससे कि हमारी chutney का कलर अच्छा आएगा। आप चाहें तो इसमें एक पिंच रेड फूड कलर भी डाल सकते हैं कलर के लिए। ये देखिए, अच्छे से मिक्स करते हुए जब तक गुड़ ना घुल जाए इसे अच्छे से पका लीजिए। तो लगभग सात से आठ मिनट तक chutney को मैंने पका लिया है। अब जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं तो आप इसका, इसको टेस्ट कर लीजिए। अगर आपको मीठा कम लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा गुड़ और भी डाल सकते हैं। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी आमचूर की khatti meethi chutney बनके तैयार है। फ्रिज में रख के आप इसे एक हफ्ते तक खा सकते हैं।